श्री रादे, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल हरे कृष्णा रस में स्वागत है मैं विजंदर आज आपके लिए एक और नहीं कता लेके आया हूँ आज की कता है अक्षा तिर्थ्या की अक्षा तिर्थ्या क्यों मनाई जाती है इसको मनाने के पीछे क्या कारण है और आज के दिन क्या होता है ये सब मैं आपको बताऊँगा तो वैसाक मास के शुकल पक्ष की तिर्थ्या अक्षा तिर्थ्या कहलाती है अक्षा का अर्थ होता है जिसका फल शैना हो मतलब जिसका फल कभी नस्ट नहीं होता और कई गुना होके फल मिलता है वो अक्षय तिर्तिया कहलाता है तो अक्षय तिर्तिया मनाने के पीछे कई सारे कारण है इसका फल कभी शेय नहीं होता और जितने कारण है वो मैं आपको बताने की कोशिस करूँगा ऐसी माननता है कि अक्षेतिर्तिया का मूरत बड़ा ही विशेस मूरत होता है इस दिन आप बिना कोई पांचांग देखे बिना कोई मूरत सिद किये क्योंकि ये अपने आप में सबसे बड़ा मूरत है आप कोई भी मांगलिक कारे शुरू कर सकते हैं जैसे विवाह, ग्रह प्रवेश, कोई वस्तर लाना हो, आभूशन लाना हो तो वो सभी काम आप अक्षेतिर्तिया के दिन बिना सोचे समझे आँख बंद करके कर सकते हैं पुराणों में यहां तक लिखा है कि इस दिन किया गया पित्रो को तरपन, पिंड़ दान और किसी भी तरह का दान, अक्षय फल प्रदान करता है मतलब आप कोई भी काम करोगे, वो आपको अक्षय होके, कई गुना होके मिलेगा अक्षय तिर्तिया के दिन, अपने से बड़े गुरुजनों का, माता पिता का अपने से बड़े लोगों का आशिरवात प्राप्त करना चाहिए और इस दिन भगवान विश्णू और माता लक्ष्मी दोनों की पूजा करने का प्रावधान है आपको इन दोनों की पूजा करनी चाहिए अक्षय तिर्त्या के ही दिन, भगवान विश्णू के अवतार, नर्नारैन, हग्रीव और छटे अवतार, भगवान स्री परशुराम जी का जनम भी अक्षय तिर्त्या के दिन ही माना गया है आज ही के दिन, स्री दाम विरंदावन में स्री बांके बिहारी जी का हम दर्शन करते हैं लेकिन इनकी चर्णों का दर्शन साल में केवल एक बार किया जाता है और वो दिन है अक्षेतिर्थिया तो स्रीब बांके बियारी जी के चरणों का दर्शन केवल और केवल अक्षेतिर्थिया के दिन ही होता है ब्रह्मा जी के पूत्र अक्षेकुमार का आज ही के दिन जन्म माना गया है आज ही के दिन से स्री बद्रिनात धाम में कपाट खुलते हैं और लक्षमी नाराण जी के दर्शन अक्षतिर्तिया से ही प्रारम होते हैं कहते हैं कि आज ही के दिन माभार्त का युद समाप्त हुआ था और द्वापर्यू का समापन आज ही के दिन हुआ था आज के दिन कोई भी वस्तु खरीदी हुई कोई भी वस्तु दान की हुई उसका फल अक्षय होता है अनंत गुना होता है तो आज के दिन आप कोशिस करिएगा कि कुछ ना कुछ जरूर खरीदे या फिर कुछ ना कुछ सामर्थे के अनुसार जरूर दान दे अक्षयतिर्तिया के वर्थ की अनेक कथाएं परचलित हैं लेकिन उनमें से एक कथा ये भी है एक प्राचिनकाल में एक वैपारी थे जिनका नाम था धरमदास उनकी सदाचार देव और ब्रामनों के परती काफी शर्दा थी इस वर्थ के मात्मे को सुनने के बाद उसने इस परव के आने पर मागंगा में स्नान किया और विधी पुर्वक देवी देवताओं की पूजा किये पूजा करने के बाद वर्थ के दिन सवर्ण, वस्त्र और अनेक दिव्य वस्त्वें ब्रामनों को दान में दी वो आदमी वर्थ था, अनेक रोगों से गर्ष था उसके बावजूद उसने उपुवास करके धरम कर्म और दान पुनने किया अब देखिए यही वैश्य धरमदास दूसरे जनम में कुशावती का राजा बना कहते हैं अक्षतिर्त्या के दिन किये गए दान और पूजन के कार्ण यह बड़ा ही धनी प्रतापी राजा बना इतना धनी और प्रतापी राजा कि त्रिदेव भी उसके दरबार में आकर अक्षे तिर्त्या के दिन ब्राह्मन का वेश धार्ण करके उसके महायज्य में सामिल होते थे अपनी शर्धा और भक्ति का उसे कभी गमण नहीं हुआ और महान वैबावसाली होने के बाद भी वो अपने धर्म मार्ग से कभी विचलित नहीं हुआ माना जाता है कि आगे चलकर राजा चंदरगुप्त के रूप में ये पैदा हुआ तो ये थी अक्षे तिर्त्या के व्रत्त की कथा भविश्य पुराण में ऐसा लिखा है कि वैसाक सुकल पक्ष की तिर्त्या के दिन मारेनोका के गरब से भगवान विश्णू स्री प्रशुराम जी के रूप में परकट हुए है आज के दिन प्रशुराम जैनती बड़े ही धूमधाम से मनाई जाती है स्री प्रशुराम जी को पूजा अर्चना करके अर्ग्य देने का आज विशेस फल बताया गया है इस परव को मनाय जाता है क्योंकि जैन समाज के पर्थम तिर्थंकर श्री रिशब्देव जी रिशब्देव भगवान ने एक वर्स की पूरी तपश्या करने के बाद इक्षु यानि सोडी गन्य रस से पारायन किया था ये श्री रिशब्देव जी अहिंसा और सत्य के परचारक थे सत्य और अहिंसा का परचार करते करते आदिनात परभू हस्तिनापूर गजपूर पदारे जा इनके पोत्र सोमियस का सासन था भगवान के आगमन की बात सुनकर सारा नगर उनके दर्शन करने के लिए उमड़ पड़ा और सोम परभू के पुत्र राजकुमार स्रेयांस कुमार ने भगवान को देखकर उसने आदिनात को पैचान लिया और तुरंत सुद आहार के रूप में भगवान को गण्ये का रस दिया जिससे आदिनात ने वर्थ का परायन किया जैन्यों का मानना है कि गण्ये के रस को इक्षू रश भी खहते हैं जिस काण से यहे दिन इक्षु तिर्तिया और अक्षे तिर्तिया के नाम से विख्यात है इस दिन से मांगलिक कारियों के सुरुवात हो जाती हैं साधी विवा समूरत सद जाते हैं और बिगडे हुए काम बनने लगते हैं अक्षे तिर्तिया के दिन भगवान बाके बिहारी को और जिस घर में लड्डूगो पाल की सेवा है वहाँ पर चंदन का लेप भगवान को किया जाता है क्योंकि गर्मी के दिन है और गर्मियों में चंदन शीतलता प्रदान करता है यही कार्ण है कि चंदन का लेप भगवान को अक्षे तिर्तिया के परोपर किया जाता है ताकि हमारे भगवान गर्मी में क्यों मरे उन्हें सीतलता मिले सीतलता उन्हें प्राप्त हो अक्षे तिर्तिया के दिन एक और मानिता है कि आप सभी जानते हैं सुदामा जी बड़े गरीब थे गरीबी का श्राब था और चार मुठी चावले के भगवान के पास गए हैं और भगवान ने केवल चार मुठी चावल खाकर सुदामा को आज ही के दिन त्री लोग का राज्य सोप दियां कि सुदामा तेरे चार मुठी चावल की कीमत देख मैं कैसे चुकाता हूँ अनंत दिया है तो ये है अक्षे तिर्तिया के दिन का महत्व आज ही के दिन मा गंगा का भी जनम माना जाता है आज ही के दिन मा अन्न पुरुणा जिनकी किरपा से हमें भोजन प्राप्त होता है उनका जनम दीवस भी माना गया है तो आज ही के दिन लक्षमिनायन की पूजा की जाती है ये आप सफेद कमल, सफेद गुलाब या पीले गुलाब से भी आप लक्षमिनायन की पूजा कर सकते हैं सभी महीनों की तिर्त्या में सफेद फूल से पूजन बड़ा ही सुभ माना गया है तो ये थी अक्षय तिर्तिया के बारे में कुछ महतोपण जानकारी जो मैं आप तक लाया आगे भी ऐसी कथाएं प्यारी प्यारी बातें प्यारी प्यारी अच्छे अच्छे जानकारियां आप तक लागता रहूँगा आज की कथा को आज के वीडियो को यहीं विराम आपको मेरा प्रणाम जैश्याराम जैजैश्री राधे